दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों के Quick Revision के इस वीडियो में प्रस्तुत है samanyavigyan खंड के अंतर्गत भौतिक विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों का संकलन, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं जैसे UPPCS प्रारंभिक परीक्षा, RO ARO यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, लोअर पीसीएस तथा अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों जैसे उत्तराखंड, बिहार, राजस्थान और एमपीपीसीएस द्वारा आयोजित परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भौतिक विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। सबसे पहले हम मूल राशियां और उनके एसआई मात्रकों के बारे में जानेंगे। दोस्तों मूल राशियों की संख्या सात है। लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता और पदार्थ की मात्रा। तो आइए सात मूल राशियां और उनके एसआई मात्रक के बारे में जानते हैं। लंबाई, इसका मात्रक मीटर है, द्रव्यमान का किलोग्राम है, समय का सेकेंड, विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर है, ताप का केल्विन है, पदार्थ की मात्रा का मोल और ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला है। अगर हम देखें इनके प्रतीकों के बारे में तो मीटर को स्मॉल एम से, किलोग्राम को केजी से, सेकेंड को एस से, एम्पियर को कैपिटल ए से, केल्विन को कैपिटल के से, मोल को एम ओ एल और कैंडेला यानी ज्योति तीव्रता के मात्रक को स्मॉल सी डी से प्रदर्शित किया जाता है। आइए कुछ अन्य राशियां और उनके मात्रकों के बारे में जानते हैं। क्षेत्रफल, क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर होता है या वर्ग मीटर। आयतन का मात्रक घन मीटर या मीटर क्यूब होता है। घनत्व का मात्रक जो है आप जान लीजिए किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब या किलोग्राम प्रति घन मीटर होता है घनत्व का मात्रक। वेग का मात्रक मीटर पर प्रति सेकंड है। त्वरण का मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है और बल का मात्रक आप जानते हैं न्यूटन होता है या किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। कार्य का मात्रक जूल या न्यूटन मीटर है। ऊर्जा का जूल या न्यूटन मीटर और शक्ति का मात्रक आप जानते हैं वाट या जूल प्रति सेकंड होता है। समतल कोण का मात्रक रेडियन और घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन होता है। इसी तरह आवेग का मात्रक जो है वो न्यूटन सेकंड होता है। विद्युत आवेश का मात्रक कूलाम है, आप जानते भी होंगे। विद्युत धारिता का मात्रक फैराडे है। आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज या कंपन प्रति सेकंड होता है। प्रतिरोध का मात्रक ओम है और प्रतिरोधकता का मात्रक ओम मीटर होता है। दाब का मात्रक पास्कल या न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। उष्मा का मात्रक कैलोरी, विभवांतर का वोल्ट, तरंग दैर्घ्य का एंगस्ट्राम, ध्वनि की प्रबलता का डेसिबल और वायुमंडलीय दाब या एटमॉस्फेरिक प्रेशर का जो मात्रक होता है वो बार, और एक bar ten to the power five pascal के बराबर होता है। इसी तरह जल प्रवाह की दर का मात्रक क्यूसेक होता है, और आप सुनते भी होंगे इतना क्यूसेक पानी, तो जल प्रवाह की दर क्यूसेक और ओजोन परत की मोटाई जो है वो डाबसन यूनिट में मापी जाती है। प्रकाश वर्ष तो कई बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है कि प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है। आप जानते हैं प्रकाश वर्ष जो है लंबी दूरी को मापने का जो है एक मात्रक है। प्रकाश वर्ष ये दूरी मापने का जो है मात्रक है। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में निर्वात में चली गई दूरी को जो है प्रकाश वर्ष कहते हैं, और एक प्रकाश वर्ष का मान nine point four nine point four six into ten to the power fifteen metre के बराबर होता है। और इससे भी बड़ा मात्रक पारसेक है। एक पारसेक जो है ये three into ten to the power sixteen metre यानी three point two six two प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। तो याद रखिएगा प्रकाश वर्ष प्रकाश द्वारा एक वर्ष में निर्वात में तय की गई दूरी होती है। आइए जानते हैं अदिश और सदिश राशियों के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं अदिश राशि किसे कहते हैं। दोस्तों अदिश राशि जिनमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। सदिश राशियों में परिमाण और दिशा दोनों होती हैं। अदिश राशियों में दूरी, आयतन, द्रव्यमान, घनत्व, कार्य, ऊर्जा, समय, ताप, शक्ति, आवेश, चाल और विभव है। जबकि सदिश राशियों में आप देख लीजिए विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, संवेग, आवेग, विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र इत्यादि आता है। आइए भौतिक विज्ञान में कई प्रकार के वैज्ञानिक उपकरण और उनके अनुप्रयोगों के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। देखिए, अब देखिए एनीमोमीटर, तो एनीमोमीटर से वायु का वेग मापा जाता है, एमीटर से विद्युत धारा, अल्टीमीटर से ऊंचाई मापी जाती है, ऑडियोमीटर से ध्वनि की तीव्रता, बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब, कैलोरीमीटर उष्मा मापने का यंत्र है, सोनार से महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति का पता लगाया जाता है, पायरोमीटर अति उच्च ताप नापने के लिए प्रयुक्त होता है, मैनोमीटर आप जान लीजिए गैसों का दाब या जो प्रेशर होता है गैसों का उसको मापने के लिए मैनोमीटर यंत्र का प्रयोग किया जाता है, हाइग्रोमीटर से सापेक्षिक आर्द्रता का मापन किया जाता है। इसी तरह आप जान लीजिए ओडोमीटर ये वाहन के पहिए द्वारा तय की गई दूरी होती है, लैक्टोमीटर दूध के आपेक्षिक घनत्व को मापता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, दूध का आपेक्षिक घनत्व लैक्टोमीटर के द्वारा मापा जाता है। और ब्यूटीरोमीटर दुग्ध उत्पादों में वसा या जो फैट होता है उनके मात्रा के मापन के लिए ब्यूटीरोमीटर का प्रयोग किया जाता है।
इसी तरह एक यंत्र है हाइड्रोमीटर, इससे द्रव या जल का घनत्व मापते हैं। पोटेंशियोमीटर से विभवांतर, स्टेथोस्कोप से हृदय की गति, स्फिग्मोमैनोमीटर ये ब्लड प्रेशर यानी रक्तचाप मापने का यंत्र है। कार्डियोग्राफ हृदय की गति को अंकित करने वाला यंत्र है और लक्स मीटर ये प्रकाश की तीव्रता इससे मापी जाती है। सिस्मोग्राफ भूकंपी तरंगों के मापन के लिए प्रयुक्त होता है और फैदोमीटर यंत्र से समुद्र की गहराई मापी जाती है। और आप जान लीजिए पॉलीग्राफ, पॉलीग्राफ मशीन झूठ का पता लगाने का यंत्र है। आइए एक महत्वपूर्ण यंत्र सोनार के बारे में जानते हैं। तो सोनार का फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। याद रखिएगा, सोनार का फुल फॉर्म है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग और ये पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करने वाला यंत्र है और इसका प्रयोग नौ संचालकों द्वारा महासागर में डूबी हुई वस्तु की स्थिति जानने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो sonar sound navigation and ranging ये पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग करता है। राडार, तो आप जान लीजिए दोस्तों, राडार का फुल फॉर्म होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग और इसमें रेडियो तरंगों का प्रयोग किया जाता है और राडार का उपयोग दूर की वस्तुओं की स्थिति, ऊंचाई, दिशा और गति ज्ञात करने में किया जाता है। आइए जानते हैं भार और द्रव्यमान में प्रमुख अंतर के बारे में। तो भार यानी वेट और द्रव्यमान यानी मास, इन दोनों में अंतर है। क्या अंतर है? तो भार किसी वस्तु पर पृथ्वी द्वारा लगाया गया आकर्षण बल जो है वो भार कहलाता है। भार एक सदिश राशि है और किसी वस्तु का भार भिन्न भिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न हो सकता है, यानी भार परिवर्तित होता रहता है। जबकि द्रव्यमान किसी वस्तु या पदार्थ का परिमाण होता है, ये एक अदिश राशि है और द्रव्यमान सभी जगह पर सभी स्थितियों में समान रहता है। इसी तरह दूरी और विस्थापन में भी अंतर है। दूरी यानी डिस्टेंस, विस्थापन यानी डिस्प्लेसमेंट। तो दूरी, दूरी दो बिंदुओं के बीच के पथ की पूरी लंबाई दूरी कहलाती है और विस्थापन दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम लंबाई। जैसे कोई वस्तु यहाँ ए पर है और बी तक वो ऐसे ऐसे चल के आती है तो इन सबको दूरी कहते हैं, लेकिन यहाँ से सीधे माप लेंगे तो ये विस्थापन कहा जाता है। दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम लंबाई विस्थापन है। दूरी जो है अदिश राशि है, इसमें केवल परिमाण होता है, जबकि विस्थापन सदिश राशि है और दूरी का मान शून्य नहीं हो सकता और विस्थापन का मान शून्य भी हो सकता है।
चाल, तो आप जानते हैं चाल क्या है, स्पीड। तो चाल वस्तु द्वारा इकाई समय में चली गई दूरी को चाल कहते हैं। चाल का फार्मूला होता है चाल बराबर चली गई दूरी बटे समय, और चाल एक अदिश राशि है, इसका मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। और वेग, तो वेग वस्तु में इकाई समय में उत्पन्न विस्थापन को वेग कहते हैं। वेग बराबर विस्थापन बटे समय, ये इसका फार्मूला होता है। वेग एक सदिश राशि है और इसका मात्रक भी मीटर प्रति सेकंड होता है। तो चाल और वेग में अंतर ये है कि चाल जो है ये अदिश राशि है, वेग सदिश राशि है, और वस्तु द्वारा इकाई समय में चली गई दूरी या एकांक समय में चली गई दूरी को चाल कहते हैं, जबकि इकाई समय में जो विस्थापन होता है उसको वेग कहा जाता है। त्वरण, तो हम लोग नाइन्थ में ही पढ़ते हैं त्वरण या एक्सीलरेशन के बारे में। दोस्तों, समय के साथ वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। त्वरण का फार्मूला वेग परिवर्तन की वेग परिवर्तन बटे समय, यानी वेग परिवर्तन के समय दर को त्वरण कहते हैं। त्वरण सदिश राशि है और इसका मात्रक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। दोस्तों, भौतिक विज्ञान जब हम पढ़ते हैं तो उसमें न्यूटन के गति संबंधी नियम आते हैं। तीन नियम हैं। न्यूटन के गति का जो प्रथम नियम है वो ये है कि यदि कोई वस्तु विरामावस्था में है अथवा एक समान गति से सीधी रेखा में गतिमान है तो वो अपनी अवस्था नहीं बदलेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल यानी बाहरी बल न लगाया जाए। और न्यूटन के गति के प्रथम नियम को जड़त्व का नियम या गैलीलियो का नियम भी कहा जाता है। न्यूटन के गति का द्वितीय नियम क्या है, इसको जान लेते हैं। तो किसी वस्तु पर आरोपित बल उस वस्तु के द्रव्यमान तथा वस्तु में बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के बराबर होता है। ये न्यूटन के गति का द्वितीय नियम है और इसका फार्मूला होता है बल बराबर द्रव्यमान गुणित त्वरण। इसको फार्मूले में F यानी force is equal to mass into acceleration यानी F is equal to M A, ये न्यूटन के गति के द्वितीय नियम का फार्मूला है। न्यूटन के गति संबंधी जो तृतीय नियम है उसमें ये वर्णित है कि जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर विपरीत दिशा में उतना ही बल यानी बराबर बल लगाती है। इसको क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहा जाता है। एक टर्म आता है संवेग। संवेग क्या होता है तो आप जान लीजिए, संवेग द्रव्यमान और वेग के गुणनफल के बराबर होता है। ये एक सदिश राशि है और इसका मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। कार्य, दोस्तों कार्य जो है बल और बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल को कार्य कहते हैं और ये एक अदिश राशि है, इसका मात्रक जूल होता है। इसको फार्मूले में कार्य को डब्लू से अगर जो हम अभिहित करें तो work is equal to force into S, यानी बल और बल के दिशा में विस्थापन के गुणनफल को कार्य कहते हैं। अगर हम कोई ऐसा कार्य करते हैं, दिन भर कोई बोझ लिए खड़े रहते हैं, उस वस्तु का कोई विस्थापन नहीं होता है तो कार्य जीरो माना जाएगा, क्योंकि कार्य में विस्थापन जरूरी है। शक्ति या पावर किसे कहते हैं? तो दोस्तों किसी मशीन अथवा कर्ता के कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। शक्ति कार्य बटे समय होता है, यानी P is equal to W by T, इसका मात्रक जूल प्रति सेकंड या वाट होता है। एक और प्रश्न पूछा जाता है कि एक अश्वशक्ति या एक एचपी, एक हार्स पावर कितने के बराबर होता है? तो 746 वाट के बराबर होता है। ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक किलोवाट घंटा होता है के डब्ल्यू एच, और एक किलोवाट घंटा three point six into ten to the power six joule, जो कि एक यूनिट के बराबर होता है। ऊर्जा या एनर्जी किसे कहते हैं? आप जान लीजिए, किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा अदिश राशि है, इसका मात्रक जूल होता है और ऊर्जा के प्रकार होते हैं जैसे यांत्रिक ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा, ये सभी ऊर्जा के प्रकार हैं। यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होता है। तो अब इसके बाद आइए देखते हैं गतिज ऊर्जा या काइनेटिक एनर्जी क्या होती है। तो किसी वस्तु में उसकी गति के कारण जो ऊर्जा होती है उसे गतिज ऊर्जा या काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। K E is equal to half M V square, जहाँ पर एम द्रव्यमान और वी वस्तु की चाल होती है। तो किसी वस्तु में उसकी गति के कारण जो ऊर्जा होती है उसको गतिज ऊर्जा कहते हैं। स्थितिज ऊर्जा तो आप जान लीजिए किसी वस्तु में उसकी स्थिति और आकृति परिवर्तन के कारण जो ऊर्जा होती है उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। स्थितिज ऊर्जा जो है द्रव्यमान, गुरुत्वीय त्वरण और ऊंचाई के गुणनफल के बराबर होता है। यदि स्थितिज ऊर्जा को पी ई माना जाए तो P E is equal to M G H होता है। तनी हुई कमान और तनी हुई स्प्रिंग में जो संचित ऊर्जा होती है वो स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। एक फिजिक्स में आता है ऊर्जा संरक्षण का नियम, एनर्जी कंजर्वेशन। दोस्तों ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है न उत्पन्न किया जा सकता है, इसको केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित या रूपांतरित किया जा सकता है। यही ऊर्जा संरक्षण का नियम है। रूपांतरण से पहले और रूपांतरण के बाद कुल ऊर्जा सदैव अचल रहती है, यानी इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। ऊर्जा रूपांतरण के रूप यहाँ से परीक्षाओं में बहुत बार प्रश्न पूछे जाते हैं। यंत्र और ऊर्जा रूपांतरण, तो डायनेमो जो है दोस्तों ये यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता है।
विद्युत जनित्र या जनरेटर या ये यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करता है। विद्युत मोटर में ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में होता है। टरबाइन यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण करती है। लाउड स्पीकर में विद्युत ऊर्जा का रूपांतरण ध्वनि ऊर्जा में होता है और फोटो इलेक्ट्रिक सेल में प्रकाश ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा में होता है। अब आइए आगे न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण संबंधी नियम के बारे में जान लेते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण संबंधी नियम में ये है कि दो पिंडों के मध्य लगने वाले आकर्षण बल का परिमाण दोनों पिंडों के द्रव्यमानों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यदि पिंड वन, पिंड एक एम वन और पिंड दो एम टू हो और उनके बीच की दूरी आर हो तो F is proportional to M one into M two by R square और इसका फार्मूला होता है F is equal to G M one M two by R square. यहाँ पर आप जान लीजिए एम वन पहले पिंड का द्रव्यमान, एम टू दूसरे पिंड का द्रव्यमान, आर दोनों पिंडों के बीच की दूरी और जी गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। इसका मान आपको याद रखना चाहिए कि जी का मान six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर होता है। और पृथ्वी का पलायन वेग याद रखिएगा ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। यदि कोई वस्तु ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से पृथ्वी से बाहर की ओर छोड़ी जाए तो ये कभी वापस लौटकर नहीं आएगी। सरल लोलक के संबंध में जान लेते हैं। पूछा जाता है सरल लोलक का आवर्तकाल, इसका फार्मूला है T is equal to two pi under root under root L by G. L सरल लोलक की लंबाई है और जी गुरुत्वीय त्वरण होता है। अगर हम अनंत लंबाई के सरल लोलक का आवर्तकाल जानना चाहें तो याद रखिएगा चौरासी दशमलव छः मिनट होता है। और यदि किसी लोलक का आवर्तकाल दो सेकेंड हो तो उसको सेकेंड लोलक कहते हैं। तो याद रखिएगा चौरासी दशमलव छः मिनट होता है अनंत लंबाई के सरल लोलक का आवर्तकाल। आइए एक टर्म आता है प्रत्यास्थता यानी इलास्टिसिटी। तो वस्तु का वह गुण जिसके कारण वस्तु पर लगा बाह्य बल हटने पर वह वस्तु अपनी प्रारंभिक आकार और आकृति पाने का प्रयास करता है, उसको प्रत्यास्थता कहते हैं। पूर्ण प्रत्यास्थ वस्तुएं जो हैं, इसका उदाहरण क्वार्ट्ज है, जो कि बाह्य बल हटाने पर अपनी प्रारंभिक अवस्था को पूर्णतः प्राप्त कर लेती है। इसी तरह पूर्ण प्लास्टिक वस्तु जैसे मोम है, ये बाह्य बल हटाने पर अपनी प्रारंभिक अवस्था में नहीं लौटती है। तो इस तरह से आप जान सकते हैं पूर्ण प्रत्यास्थ और अप्रत्यास्थ वस्तु कौन सी होती है।
पृष्ठ तनाव, पृष्ठ तनाव या सरफेस टेंशन क्या है? दोस्तों, पृष्ठ तनाव द्रव का वह गुण है जिसके कारण इसका पृष्ठ न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने की प्रवृत्ति रखता है, जिसी कारण वर्षा की बूंद गोल होती है। पृष्ठ तनाव का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर होता है। दोस्तों, द्रवों और कुछ वस्तुओं में पाया जाने वाला एक बल है उनके अणुओं के बीच ससंजक बल। एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच का आकर्षण बल ससंजक बल है, जिससे वो पदार्थ एक दूसरे से बंधा रहता है। आसंजक बल जो है वो भिन्न भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच का आकर्षण बल है। केशिकात्व, तो केशिकात्व जो है दोस्तों, केश नली में किसी द्रव के ऊपर चढ़ने अथवा नीचे उतरने की घटना केशिकात्व कहलाती है। इसका उदाहरण पौधे में जल का चढ़ना, फाउंटेन पेन में स्याही का चढ़ना और लालटेन में तेल का चढ़ना, ये सभी केशिकात्व के उदाहरण हैं। और इसका जो आधार होता है, केशिकत्व का कारण होता है, वो पृष्ठ तनाव होता है। इसी कारण केशिकत्व की घटना होती है। आइए देखते हैं श्यानता क्या है। तो श्यानता द्रव का वह गुण है जिसके कारण वो अपनी विभिन्न परतों के मध्य सापेक्ष गति का विरोध करता है, इसको श्यानता कहते हैं। और ताप बढ़ने पर गैसों की श्यानता बढ़ती है और द्रवों की श्यानता घटती है, ठोसों में श्यानता नहीं होती है। दोस्तों, गाढ़े द्रव जैसे शहद, ग्लिसरीन आदि में श्यानता अधिक होती है। दाब, प्रेशर किसे कहते हैं? तो दोस्तों आप जान लीजिए, एकांक क्षेत्रफल पर लंबवत लगने वाले बल को, यहाँ पर एकांक क्षेत्रफल पर लंबवत लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब बल और क्षेत्रफल के अनुपात के बराबर होता है। दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल और इसका मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है। उत्प्लावन बल के बारे में जानते हैं। दोस्तों, उत्प्लावन बल क्या है? तो द्रव में वस्तु के भार में आभासी कमी, जब कोई वस्तु पूर्ण या आंशिक रूप से किसी द्रव में डुबाई जाती है तो द्रव में वस्तु के भार में आभासी कमी का कारण द्रव द्वारा वस्तु पर ऊपर की ओर लगाया गया उत्प्लावन बल होता है और उत्प्लावन बल के कारण ही वस्तु को द्रव में डुबाने पर भार में कमी का एहसास होता है। और इसी से संबंधित है आर्किमिडीज का सिद्धांत। दोस्तों, जब कोई वस्तु किसी द्रव में आंशिक या पूर्ण रूप से डुबोई जाती है तो उसके भार में कमी का आभास होता है और भार में ये आभासी कमी कितनी होती है तो ये वस्तु द्वारा हटाए गए द्रव के भार के बराबर होता है। यही आर्किमिडीज का सिद्धांत है।
ताप या टेम्परेचर। दोस्तों, ताप किसी वस्तु के उष्णता अथवा शीतलता का आपेक्षिक माप है। इसका मापन तापमापी द्वारा किया जाता है और ताप मापन के पैमाने में सेल्सियस पैमाना, केल्विन पैमाना और फ़ारेनहाइट पैमाने मुख्य रूप से प्रयुक्त किए जाते हैं। यहाँ से कुछ और प्रश्न बनते हैं, केल्विन और सेल्सियस पैमाने में क्या संबंध है? तो केल्विन जो है सी प्लस दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है, यानी जो है एक केल्विन अगर जो सेंटीग्रेड में देखा जाए तो केल्विन का मान जो सेंटीग्रेड में होता है उसमें दो सौ तिहत्तर जोड़ने पर होता है, यानी जीरो डिग्री सेल्सियस जो है वो केल्विन में दो सौ तिहत्तर होगा और दस डिग्री दो सौ तिहत्तर प्लस दस केल्विन हो जाएगा। सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने में क्या संबंध होता है? तो सी बटे पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटे नौ, और इसी फार्मूले के आधार पर आप सेल्सियस तापमान को फ़ारेनहाइट में और फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदल सकते हैं। उष्मा या हीट क्या है? तो हीट एक ऊर्जा का रूप है और ऊष्मा स्थानांतरण जो है ताप में अंतर के कारण होता है। दोस्तों आप जान लीजिए ऊष्मा का स्थानांतरण अधिक ताप वाली वस्तु से कम ताप वाली वस्तु में होता है। एक शब्द आता है ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन किसी पदार्थ का ठोस अवस्था से सीधे वाष्प या गैस अवस्था में परिवर्तन है, बिना द्रव अवस्था से गुजरे। और इसके उदाहरण में देखिए आयोडीन, कपूर, शुष्क हिम यानी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ये सभी ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया को दर्शाते हैं। प्रकाश के बारे में जानते हैं, लाइट। तो प्रकाश जो है द्वैत प्रकृति का होता है, इसमें तरंग और कण दोनों के गुण विद्यमान होते हैं। प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है, ये विकिरण ऊर्जा है और प्रकाश जो है वस्तुओं को दृश्यमान बनाता है। प्रकाश सीधी रेखा में चलता है और निर्वात में प्रकाश की चाल तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड यानी three into ten to the power eight metre प्रति सेकंड होता है। यहाँ पर आइए देख लेते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। किसी माध्यम में प्रकाश की चाल अगर जो आपको ज्ञात करनी है तो किसी माध्यम में प्रकाश की चाल u is equal to C by mu होता है। U माध्यम में प्रकाश की चाल, c निर्वात में प्रकाश की चाल और म्यू माध्यम का अपवर्तनांक होता है। प्रकाश का परावर्तन। दोस्तों प्रकाश की किरण का किसी चमकदार सतह से टकराकर वापस लौटने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। और आप जान लीजिए परावर्तन के कुछ नियम भी होते हैं। परावर्तन के नियम हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर एक परावर्तक सतह दिया हुआ है इस तरह से, और इस पर जो कोई प्रकाश पड़ रहा है यहाँ पर आपतित किरण यानी प्रकाश इधर से पड़ रहा है तो वो उसी कोण पर परावर्तित हो जाती है। यानी प्रकाश जहाँ पर पड़ता है उस किरण उसके ठीक आधे भाग को जो है अभिलंब कहते हैं और जो कोण बनता है उसको आपतन कोण, अभिलंब से आपतित किरण के बीच का कोण अभिलंब आपतन कोण होता है और इसी अभिलंब से परावर्तित किरण के बीच का कोण परावर्तन कोण होता है। परावर्तन के नियम जो हैं तो उसमें पहला है कि आपतन कोण, यानी ये जहाँ से आपतन कोण ये वाला, ये परावर्तन कोण के बराबर होता है और आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब और परावर्तित किरण ये सभी एक ही तल में स्थित होते हैं। क्रांतिक कोण किसे कहते हैं? तो ये सघन माध्यम से आपतन कोण का वह मान है जिसके लिए विरल माध्यम में अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है, उसे क्रांतिक कोण कहते हैं। देखिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन और इसके उदाहरणों से संबंधित कई प्रश्न पूछे जाते हैं। आप जान लीजिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन या टोटल इंटरनल जो रिफ्रैक्शन है, इसको क्या कहते हैं? तो दोस्तों, प्रकाश की किरण का सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करने पर और जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो जाए और अपवर्तित किरण सघन माध्यम में ही वापस लौट जाए तो इसको पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कई उदाहरण हैं, जैसे मृग तृष्णा या मृग मरीचिका की घटना जिसको मिरेज कहते हैं, कटे हुए हीरे का जगमगाना, ऑप्टिकल फाइबर या प्रकाश तंतु में संचरण और एंडोस्कोप का कार्य, ये सभी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उदाहरण हैं। प्रकाश का अपवर्तन, तो प्रकाश की किरण का एक माध्यम से दूसरे माध्यम पे जाने पर अपने पथ से विचलित होने की घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। और जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो ये अभिलंब की ओर झुक जाती है। यहाँ पर अगर हम आभासी किरण देखें तो आपतित जो किरण है ये विरल माध्यम है और ये हमारा सघन माध्यम है। तो जब आपतित किरण प्रकाश की विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश करती है तो ये सीधे न जाकर अभिलंब की तरफ झुक जाती है और यही प्रकाश के अपवर्तन को दर्शाता है। आइए देखते हैं दूसरा, दूसरी घटना, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो ये अभिलंब से दूर हट जाती है। जैसे आपतित किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में, यहाँ पर देखिए आपतित किरण सघन माध्यम से, सघन माध्यम ऊपर सघन माध्यम है, वहाँ से विरल माध्यम में जाती है तो सीधे जाना चाहिए अभिलंब की तरफ, तो ये अभिलंब से दूर हट जाती है। अपवर्तन के उदाहरण जान लीजिए तो जल में जो एक डूबी छड़ होती है वो ऐसे दिखती है कि मुड़ी हुई प्रतीत है, क्योंकि वायु जो है जिसमें हम देखते हैं बाहर, वो सघन माध्यम है, जल विरल माध्यम में है। तो जल में डूबी हुई छड़ का मुड़ा हुआ प्रतीत होना, तारों का टिमटिमाना और जल में पड़े सिक्के का अपने वास्तविक जगह से ऊपर दिखाई देना, ये सभी अपवर्तन के उदाहरण हैं। दोस्तों, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो क्या अंतर होता है, ये प्रश्न भी बार-बार पूछा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप जान लीजिए, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो प्रकाश का तरंग दैर्ध्य और वेग बदलता है, जबकि प्रकाश की आवृत्ति नहीं बदलती है। तो याद रखिएगा, प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो तरंग दैर्ध्य यानी वेवलेंथ और उसका जो वेग है वो तो बदलता है, लेकिन आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती है। प्रकाश के प्रकीर्णन के बारे में जानते हैं। दोस्तों, प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है? तो देखिए, छोटी तरंग दैर्ध्य के प्रकाश का प्रकीर्णन अधिक होता है। वायुमंडल के कणों द्वारा प्रकाश किरणों का बिखराव जो है या स्कैटरिंग, ये प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाता है। वातावरण में प्रकाश का बिखराव, आकाश का नीला दिखाई देना, ये प्रकाश के प्रकीर्णन के प्रभाव हैं। प्रकीर्णन बैंगनी रंग के प्रकाश में सबसे अधिक और लाल रंग के प्रकाश का सबसे कम होता है। इसलिए सिग्नल आदि पे जो, जो लाइट होती है वो रेड कलर की होती है, क्योंकि इसका प्रकीर्णन कम होता है। आइए जानते हैं, देखिए वर्ण विक्षेपण के बारे में। वर्ण विक्षेपण तो आप जान लीजिए, श्वेत प्रकाश का अपने अवयवी रंगों में विभक्त होने की प्रक्रिया को वर्ण विक्षेपण कहते हैं। श्वेत प्रकाश जो आप देखते हैं वो एक रंग में दिखता है, सफ़ेद रंग में, वो सात रंगों का मिश्रण है, जिसमें red, orange, yellow, green, blue, indigo और वायलेट होते हैं। तो ये विबग्योर जो है, नीचे से अगर जो आप देखेंगे तो विबग्योर जब ये श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से गुजारा जाता है तो ये सात रंगों में विभक्त हो जाता है। प्रिज्म से वर्ण विक्षेपण द्वारा प्राप्त रंगीले प्रकाश के किरणों का आधार से ऊपर की ओर क्रम विबग्योर होता है। और इसमें आप जान लीजिए कि लाल रंग के प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो सबसे अधिक होती है, बैंगनी रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, लाल रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य या वेवलेंथ सबसे अधिक और बैंगनी रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है। आइए जानते हैं अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण के बारे में। तो अवतल दर्पण दोस्तों ये आ, ऐसे होता है, अवतल दर्पण इसमें ऐसे मुड़ा हुआ होता है, बाहर की सतह पालिशदार होती है। उत्तल दर्पण में क्या होता है, अंदर की सतह पालिशदार होती है और उभरा हुआ भाग उत्तल दर्पण होता है। तो अवतल दर्पण के क्या उपयोग हैं इनके बारे में जान लीजिए। तो दाढ़ी बनाने वाले जो दाढ़ी बनाने के लिए शीशा होता है उसमें अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। डॉक्टर द्वारा आँख, नाक, कान, गले और निरीक्षण के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है और इसी तरह अवतल दर्पण का प्रयोग टॉर्च और वाहनों के हेडलाइट में किया जाता है। उत्तल दर्पण का प्रयोग तो सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग वाहनों में जो साइड मिरर होता है वहाँ पर साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। इसी तरह लेंस, तो लेंस जो है उत्तल लेंस और अवतल लेंस। उत्तल लेंस अभिसारी होता है और अवतल लेंस अपसारी होता है। तो ये दो मुख्य प्रकार हैं लेंस के। लेंस की क्षमता जो है वो डायोप्टर में मापी जाती है। लेंस की शक्ति P is equal to one by F, जहां पर P lens की शक्ति और F lens की फोकस दूरी मीटर में होती है। लेंस की शक्ति का मापन ये P is equal to one by F यानी लेंस की शक्ति या क्षमता जो है ये फोकस दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। और उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक, अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों के क्विक रिवीजन के अंतर्गत। इसमें हमने samanyavigyan खंड के अंतर्गत भौतिक विज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया है और ये सभी प्रश्न बहुत ही उपयोगी हैं आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन की तैयारी, और आपने अगर इन प्रश्नों को पढ़ा है तो उसके रिवीजन के लिए। तो आप इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।